Hello friends, welcome to study capsule. आप सभी का Study Capsule में स्वागत है। दोस्तों, आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे वीडियोस अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ उन्हें लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much. आपका कमेंट्स और आपका फीडबैक हमें अभी भी मिल रहा है। Thank you so much for that. और आप अगर चाहें तो आप हमें कमेंट्स में लिख के बता सकते हैं कि आपको कैसे वीडियो चाहिए, क्या आपको और वीडियो चाहिए, और आपकी क्वेरीज हो तो वो भी बिल्कुल लिख सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है studycapsule15@gmail.com। आप हमारा Facebook पेज पेज भी फॉलो कर सकते हैं। हमारे Facebook पेज का ऐड है, एड्रेस है W W W dot Facebook dot com slash study capsule. Thank you so much. तो दोस्तों, आज का वीडियो है हमारा Banking अवेयरनेस पे, ये है Part 1। तो आज से हम ये सीरीज शुरू कर रहे हैं। हमें काफ़ी लोगों ने बोला कि हमें Banking अवेयरनेस, कंप्यूटर अवेयरनेस, इन पर वीडियोस चाहिए, तो उनके लिए हमने कल से वीडियोस डालने शुरू किए हैं। हम जानते हैं थोड़ा समय कम है हमारे पास, 11 तारीख अभी पास ही में है, काफ़ी लोगों के एग्ज़ाम्स आ रहे हैं, तो उस हिसाब से हमने ये वीडियोस शुरू करे हैं। हम आज, कल और परसों में 2 से 3 दिन के समय में जितने वीडियो हो सके उतने वीडियोस डालने की कोशिश करेंगे। यह है Banking अवेयरनेस Part 1, ठीक है। तो आप इनको ध्यान रखिए। ये थोड़ा सा ईजी क्वेश्चंस हैं इस पहले वीडियो में, ठीक है, ताकि जिनको बेसिक से शुरुआत करें, थोड़े से ईजी क्वेश्चंस हैं इस वीडियो में, तो आप ध्यान से सुनिए, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आज के वीडियो के साथ। तो हमारा पहला सवाल है, which of the following contains an order to pay money. तो हमारे ऑप्शन है bill of exchange, second cheque, third promissory note, D both A and B. तो इसका जवाब मैं आपको बता देता हूँ कि बिल ऑफ एक्सचेंज और चेक ये दोनों ए एंड बी, तो हमारा आंसर हो जाएगा डी, ठीक है, बोथ ए एंड बी। तो ये बिल ऑफ एक्सचेंज और ये चेक, ये दोनों होते हैं एक order to pay money. Promissory note का मतलब होता है कि I promise to pay this amount of money, ठीक है। अगर आपको Banking के टर्म्स से आप थोड़े अवेयर होंगे तो आपको शायद ये बेसिक बेसिक टर्म्स आपको पता होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे सवाल की तरफ। A holder of cheque can not dash. तो इनमें से कौन सी चीज़ है जो holder of cheque can not do, ठीक है। तो हमारे ऑप्शंस है, फर्स्ट ऑप्शन है cross the cheque, second option convert general crossing to special crossing, third option है convert blank endorsement to endorsement in full, और लास्ट ऑप्शन है कैंसिल क्रॉसिंग। तो मैं इसका जवाब आपको बता देता हूँ। इसका जवाब है डी, कैंसिल क्रॉसिंग, ठीक है। आप क्रॉस, आपने कोई चेक लिखा तो आपके चेक में कोई गलती हो जाती है, या फिर आप वो चेक देना नहीं चाहते, चेक किसी यूज़ का नहीं है, तो आप क्रॉस कर देते हैं चेक को, आपने देखा होगा कैंसिल लिख देते हैं उस पर, ठीक है। तो उसका मतलब है वो चेक कहीं यूज़ नहीं होता, ठीक है, तो वो कैंसिल लिख देते हैं, तो या फिर उसको क्रॉस कर देते हैं, ठीक है। तो उसको आप याद रखना है कि वो चेक आप यूज़ नहीं कर सकते बैंक में, ठीक है। तो इसके, तो ये जो है क्रॉसिंग अगर आपने चेक पे एक बार कर दी तो उसको आप कैंसिल नहीं कर सकते, इसको आप याद रखिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे तीसरे सवाल की तरफ। तीसरा सवाल है, in which year RBI had introduced the banking ombudsman scheme. इसके ऑप्शंस है 2002, 2000, 1998, 1995। तो मैं इसका जवाब आपको बता देता हूँ, 1995 डी इसका आंसर है।
तो Banking ऑम्बुड्समैन स्कीम ये जो है ये Banking रेगुलेशन एक्ट 1949 में rbi ने लाया था। तो उसके सेक्शन 35 ए के अंडर 1995 में इसको शुरू किया था Banking ऑम्बुड्समैन स्कीम को। ठीक है, इसको याद रखिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो चौथा सवाल है, which is the first Indian bank which was fully owned by Indians. इसके ऑप्शन है Indian Overseas Bank, second option Central Bank of India, then SBI और पीएनबी। तो इसके बाद मैं आपको थोड़ा सा मैं डिटेल में बता दूं, जो सबसे पहली बैंक थी कि जो पूरे मतलब मैनेज, जिसमें मैनेज जिसमें सारे एम्प्लॉयज़ जो इंडियंस थे, वो थी पंजाब नेशनल बैंक, जो ऑप्शन डी है हमारा। ठीक है, जो इस्टेब्लिश हुई थी लाहौर में 1895 में। लेकिन इंडियन कमर्शियल बैंक जो थी, मतलब जो पूरे इंडियंस ने ओन की थी, इंडिया के खुद के लोगों ने जिनको बनाया था और पूरी मैनेज भी जो इंडियंस ने पूरे इंडियंस से हुई थी, वो है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, जो है ऑप्शन बी। ठीक है, तो और ये इस्टेब्लिश हुई थी 1911 में, नाइन, वन नाइन वन वन में। ठीक है, तो इंडिया फर्स्ट ट्रूली जो इंडिया की बैंक है वो है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, तो इसको याद रखिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं पांचवें सवाल की तरफ। दोस्तों आपको कोई भी सवाल, हमारे हमें बहुत क्वेश्चंस मिल रहे हैं दो बाकी लोगों से भी कि हम काफ़ी अच्छा कर रहे हैं, उन्हें कुछ और भी वीडियोस चाहिए। हम कोशिश कर रहे हैं, जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ, थोड़े थोड़े वीडियोस अपलोड करने की, थोड़े थोड़े अलग अलग टॉपिक्स पर लेके वीडियोस अपलोड करने की। लेकिन काफ़ी बार ऐसा हो जाता है कि मैटर जो आपको बताया कि क्वालिटी हम डिपेंड करते हैं, काफ़ी चीज़ें हैं जो क्वालिटी हम बनाना चाह रहे हैं उसकी वजह से थोड़ा मुश्किल हो जाता है। ठीक है, तो आप इसको याद रखिए, हम क्वालिटी पे बहुत एफर्ट दे रहे हैं, तो उसकी वजह से थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन फिर भी आप हम कोशिश कर रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आपको ला सकें। ठीक है, एनीवेज चलिए आगे बढ़ते हैं पाँचवें सवाल की तरफ। Among the following terms which one is not related to banking and finance. यहाँ पे ऑप्शंस हैं हमारे hire, line of credit, annuity, Lipitor. तो इसका जवाब मैं आपको बता देता हूँ, इसका जवाब है डी लिपिटोर। लिपिटोर ये एक मेडिकल टर्म है, ठीक है, medical medicine for cardiovascular disease. Lipitor is a medicine for cardiovascular disease, तो इसका आंसर हो गया डी लिपिटोर। चलिए आगे बढ़ते हैं छठे सवाल की तरफ। In India coins are minted at, minting machines होती है, तो कॉइन्स के लिए एक मिंटिंग मशीन होती है, आपको शायद पता होगा। तो इंडिया में ऐसे पांच जगह हैं जहाँ पे कॉइन, कॉइन्स मिंट होते हैं। ठीक है, तो कोलकाता, नोएडा, मुंबई वो और हैदराबाद, और एक जगह है कोलकाता, हैदराबाद में दो जगह हैं, सैफद, सैफाबाद और चेरापल्ली में, और फिर एक नोएडा में है यूपी में, एक अलीपुर है कोलकाता में, और बाकी मुंबई है। तो ऐसे इसका आंसर होगा डी ऑल ऑफ these. तो ये पांच जगह ऐसी हैं जहाँ पे कॉइन्स मिंट होते हैं। ठीक है, और ये होती हैं कॉइनेज एक्ट 1906 के अंडर। तो अभी आपने देखा होगा काफ़ी नए नए कॉइन्स भी आ रहे हैं, एक रुपये का कॉइन, दो, पाँच, दस के नए कॉइन हैं, कुछ लोग बोल रहे हैं कि सौ के भी कॉइन आएंगे, हज़ार के भी कॉइन आएंगे, पर अभी तक उसके श्योरिटी नहीं है। RBI ने थोड़े से बहुत निकाले हैं, कुछ स्पेशल एडिशन के कॉइन्स निकालते हैं तो उन पे होता है कि थाउजेंड रुपये के स्पेशल एडिशन कॉइन्स होते हैं, वो बस दिखाने के लिए होता है उनके इसमें। तो अभी आएंगे या नहीं उस पर थोड़ा डाउट है, ठीक है, कोई बात नहीं, ये हमें पता चल जाएगा आगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं सेवन्थ क्वेश्चन की तरफ। सेवन्थ क्वेश्चन है, which of the following is responsible for the insurance coverage for the bank deposit in our country. तो इसके ऑप्शन है D I C G C, S B I, G I C, R B I. तो मैं इसका आंसर आपको बता देता हूँ। इसका आंसर है A, D I C G C, C D I C G C का फुल फॉर्म मैं आपको बता देता हूँ, deposit insurance and credit guarantee corporation, ठीक है। तो this is responsible for the insurance coverage for bank deposit in in our country, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं आठवें सवाल की तरफ। What is the name of the loans which was given to low income group with small amount. तो इसके ऑप्शंस हैं no frills, no frills loans, cash credit, rural credit और माइक्रो क्रेडिट। तो these the loans are called as micro credit, इसका ऑप्शन है डी। चलिए आगे बढ़ते हैं नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ। In the term L A F, L stands for. तो एल ए एफ का अगर आपको फुल फॉर्म पता होगा तो इसका आंसर शायद आपको पता होगा। मैं पहले ऑप्शंस बता देता हूँ। ऑप्शंस है A loan, B liquidity, C lease और डी लायबिलिटीज। तो आपको बता देता हूँ एल एफ का फुल फॉर्म है लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी, ठीक है। L F stands for liquidity adjustment facility, तो इसका आंसर हो गया बी। चलिए आगे बढ़ते हैं टेंथ क्वेश्चन की तरफ। What is meant by money laundering. Money laundering क्या होता है? जैसे अभी हाल ही में आपको पता है डिमोनेटाइजेशन हुआ है, तो वो काफ़ी लोग बोल रहे हैं वो करप्शन को हटाने के लिए, मनी लॉन्ड्रिंग कम करने के लिए हुआ है, काफ़ी बैन ट्रांजेक्शन उनसे बढ़ेंगे, तो उस उनकी वजह से हुआ है। तो इसके ऑप्शन आपको बता देता हूँ, money acquired through criminal source, money acquired from drug trafficking, process of conversion of money obtained illegally to appear to have originated from legitimate sources, money acquired from undisclosed sources and deposited for in foreign banks. तो इन सब का चीज़ है जो आपको बता देता हूँ, ठीक है, कि सबसे पहले इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ। Process of conversion of money obtained illegally to appear to have originated from legitimate sources, ठीक है। तो इसके अलावा आपको बता देता हूँ, इस पर हमने एक वीडियो भी बनाया है नरेंद्र मोदी जी का, ठीक है, जब डिमोनेटाइजेशन हुआ था उस पर हमने एक वीडियो भी बनाया, उसका भी लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन देंगे या आप चैनल में जाके देख सकते हैं हमारे वीडियोस में, ठीक है। तो इसका मैं बता देता हूँ, process of conversion of money obtained illegally, मतलब इलीगली मतलब काफ़ी सारे तरीक़ों से, गलत तरीक़ों से अगर आपने कहीं से मनी या फिर पैसा इकट्ठा किया है या फिर आ, उसका आप आ, ये कर रहे हो, मनी जमा किया है, ठीक है, और उसको दिखाना चाह रहे हो कि आपने सही लेजिटमेट मतलब कि सही सोर्सेज से, कि आपने कहीं नौकरी करके या बिजनेस में आपको फ़ायदा हुआ उस चीज़ का ये पैसा है, तो ये गलत दिखाना कि ये इसका ओरिजिन कहाँ से ओरिजिनेट हुआ है ये गलत बताना, इसको बोलते हैं मनी लॉन्ड्रिंग, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं ग्यारहवें सवाल की तरफ। Which is a not salient feature of a debit card, which one is not a salient feature of a debit card? तो इसके ऑप्शंस हैं no bad debts to banks and no suits for recovery, no interest earning for banks, work like normal with withdrawal slip, और ऑप्शन डी है 45 days credit is given to the card holder. तो इसके आपको पता, जैसे आपको पता होगा डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड, तो ये डिफरेंस होते हैं। तो लास्ट जो ऑप्शन है 45 days credit is given to the card holder, तो इससे आपको पता चल जा रहा है कि क्रेडिट डेबिट कार्ड पे नहीं दिया जाता, ठीक है। तो आप इस ऐसे इस तरीके से भी इसको याद रख सकते हैं। तो क्रेडिट ये डेबिट कार्ड से अलग है, तो 45 days credit is given to the card holder, this is not a salient feature of the debit card, ठीक है। तो आप आगे चलते हैं बारहवें सवाल की तरफ। What is a stale cheque? अगर अपने Banking की या थोड़ी बहुत तैयारी की हो तो आपको स्टेल चेक ये टर्म पता होना चाहिए। तो फिर भी इसके ऑप्शन बता देते हैं पहले। A 3 months post dated cheque, cheque which has completed 3 month from its date of issue, a cheque issued without draw signature और नन ऑफ these. तो इसका आंसर आपको बता देता हूँ। A cheque which has completed 3 months from its date of issue, answer B, ठीक है। तो जब आ, एक चेक को इश्यू हुए हुए 3 महीने हो जाते हैं तो उसको स्टेल चेक कहा जाता है। पहले इसका 6 महीने था टर्म, अभी इस फिलहाल ही में rbi ने इसका छः, छः महीने से कम करके 3 महीने कर दिया है, ठीक है। तो ये आप इसको याद रखिए, ये भी सवाल इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं तेरहवें सवाल की तरफ। What is meant by mortgage? Registration of charge with the regional transport authority, option B registration of charge with the register of companies, option C making the security of immovable, immovable property available as a cover, cover of, for a home loan by the borrower, option D sale of a movable security in the event of the event of default by the borrower. तो इसका ऑप्शन में इसका आंसर बता देता हूँ, इसका ऑप्शन आंसर है option C making the security of immovable property as a available as a cover for home loan by the borrower. तो मॉर्गेज का मतलब होता है कि जब आप कोई लोन ले रहे हैं बैंक से, अगर, अ, फॉर एन एग्जांपल आप घर के लिए कोई लोन ले रहे हैं या फिर आपको, आपको कार लेनी है या फिर कोई ऐसी चीज़ जिसके लिए आपको लोन लेना है, तो उसके लिए हम कुछ चीज़ गिरवी रखते हैं, तो उसको कहते हैं मॉर्गेज, ठीक है। तो मतलब आपको क-, कार लेनी है तो उसके आपने अपने घर के पेमेंट्स दे दिए, घर के पेपर्स दे दिए कि मैं इसको घर रखे, या फिर आपको कुछ घर में कोई फंक्शन है तो आपको सोना जो होता है वो गिरवी रख के आप पैसे ले, तो उसको कहते हैं मॉर्गेज, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया ऑप्शन सी। चलिए आगे बढ़ते हैं question number 14, depreciation of an asset occurs due to, इसके ऑप्शन 4 हैं fire in the unit, theft, labour problems, none of these. तो एसेट जो होता है, एसेट का मतलब है आपको पता होगा कि घर ले रहे हैं तो घर और ये बाकी चीज़ें हैं, तो इनकी वैल्यू जो है वो कभी कम नहीं होती, ठीक है। आप कोई फ्लैट ले रहे हैं, कोई बंगलो ले रहे हैं, ऐसी चीज़ें जिनकी वैल्यू कम नहीं होती, थोड़े दिनों बाद बढ़नी है, जैसे सोना भी हो गया तो थोड़े थोड़े टाइम भले ही थोड़ी सी कम हो जाए लेकिन बाद में आगे जाके बढ़ेगी, ठीक है। तो पर इसका तो इसको कहते हैं एसेट, ठीक है। तो एसेट के लिए तो उनकी वैल्यू कब कम होती है तो कभी नहीं होती, ठीक है। बहुत कम रेयर चीज़ें होती है, जब बहुत कुछ आ, बहुत कुछ अनएक्सपेक्टेड हो जाए तब उनकी वैल्यू कम हो जाएगी, लेकिन लेकिन रेयर केसेस में होता है, वो ऐसे यूजुअली नहीं होता, ठीक है। तो इसका ऑप्शन होगा नन ऑफ these. चलिए आगे बढ़ते हैं question number fifteen, among the following which is a not a credit card association. ठीक है, आपको ये वर्ड जो क्रेडिट कार्ड एसोसिएशन ये याद रखना है, ठीक है, इससे ये क्वेश्चन का पूरा मीनिंग चेंज हो जाता है। ऑप्शंस में आपको बता देता हूँ, RuPay cards, Master cards, S B I cards and Visa cards. तो क्रेडिट कार्ड एसोसिएशन क्या होता है आपको बता देता हूँ। आपके कार्ड्स में देखा होगा आपने, आपके बैंक आपको कार्ड देती है, बराबर है, SBI आपको कार्ड दे रही है, आईसीआईसीआई कार्ड दे रही है, ठीक है। तो इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ, इसका आंसर है SBI कार्ड्स, ठीक है। तो S B I, I C I C I, बाकी H D F C bank ही आपको कार्ड दे रही है, ठीक है। लेकिन उस कार्ड पे हमेशा आपको देखते होंगे तो उस पर लिखा होता है Visa card, Master card, RuPay card, ठीक है। तो ये क्रेडिट कार्ड एसोसिएशंस होते हैं, ठीक है। तो ये क्रेडिट कार्ड उनसे अलॉट होते हैं और उनका डेटा उनके पास भी रहता है, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है। तो SBI कार्ड्स मतलब SBI कार्ड तो दे रही है, लेकिन वो कार्ड का एसोसिएशन है वो वीज़ा के साथ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं सिक्सटीन क्वेश्चन की तरफ। हमारा सिक्सटीन क्वेश्चन है, which of the following is known as cross selling. First option है sale of mutual fund to a debit card holder, option two sale of insurance policy to a depositor, third option है insurance of assets against loan availed by borrower, ठीक है। तो ये तीन ऑप्शन है। अब क्रॉस सेलिंग का मतलब होता है कि आपने आ, आपको बता दूं देता हूँ एक बार, आप कभी कस्टमर केयर पे कॉल करते हैं या आप किसी शॉप में जा रहे हैं तो आपको एक पर्टिकुलर चीज़ खरीदनी है, जैसे टीवी खरीदनी है फॉर एग्जांपल, आप टीवी खरीद रहे हैं और टीवी के साथ आपको सामने वाला सेम साउंड बता देता है कि आप टीवी के साथ ये साउंड सिस्टम खरीद सकते हैं, आपको डिस्काउंट मिलेगा इसके इस पर, या फिर आप साउंड सिस्टम या फिर होम थिएटर खरीदिए इसके साथ आपको डिस्काउंट मिलेगा। तो आप बेसिक एक चीज़ के लिए जा रहे हैं और उसके साथ आपको डिस्काउंट्स मिल रहे हैं बाकी चीज़ों के लिए, ठीक है। तो उसको कहते हैं क्रॉस सेलिंग। तो ये तीन ऑप्शन है, sale of mutual fund, sale of insurance policy, insurance of assets against loan. तो ये सारी चीज़ें इसको कहते हैं क्रॉस सेलिंग। तो ये क्रॉस सेलिंग, तो इसका आंसर शायद आपको पता चल गया। तो अगर कोई भी आपको ये सारी चीज़ें किसी के साथ भी दे रहा है तो ये आपको क्रॉस सेल कर रहा है, तो all of these are called as cross selling, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया D, option D, all one two and three, ठीक है। बाकी आगे बढ़ते हैं, चलिए question number seventeen, among the following which one is known as demat account, ठीक है। हमारे यहाँ अपने अपने पास चार ऑप्शन हैं यहाँ पर। Accounts in which shares of various companies are traded in electronic form, second option account which is operated through internet banking facility, option C है account which is a zero balance account, और ऑप्शन डी है नन ऑफ this. इसका आंसर मैं बता देता हूँ, इसका आंसर है option A, accounts in which shares of various companies are traded in electronic form, ठीक है। तो आप डीमैट अकाउंट आपको पता होगा, शेयर मार्केट अगर आपने थोड़ा बहुत एक आपको एक्सपीरियंस है तो उसके साथ आपको डीमैट अकाउंट खोलना पड़ता है, जिसमें वेरियस कंपनीज के आप ट्रेड करते हो, आपका पैसा आपके डीमैट अकाउंट में से कट होता है, आप शेयर्स खरीदते हो, आप शेयर्स बेचते हो तो आपका पैसा डीमैट अकाउंट में आता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं एटीन क्वेश्चन की तरफ। एटीन क्वेश्चन है N E F T stand for, ठीक है, इसके ऑप्शन है national electronic funds transfer system, second option national effective funds transfer system, third option non effective funds transfer system, fourth option negotiated electronic funds transfer solutions. इसका आंसर मैं आपको बताता हूँ, इसका आंसर है option A national electronic funds transfer system, ठीक है। आपको पता होगा जैसे फंड्स ट्रांसफर करने के तीन तरीके होते हैं बेसिक, फर्स्ट है I M P S, then it's N E F T और थर्ड है आर टी जी एस, ठीक है। इनके लिमिट्स और इस सब के बारे में देखेंगे हम आगे, ठीक है, आगे भी वीडियोस आएंगे उनमें बताएंगे आपको डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। तो अब ये नाइनटीन क्वेश्चन है आपके सामने, what is the prescribed upper limit transaction through R T G S. तो आर टी जी एस का फुल फॉर्म है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट, ठीक है, इसको याद रखिए, ये भी इंपॉर्टेंट है। इसके ऑप्शन है first option five lakh, second option one lakh, third option two lakhs and fourth option no limit, ठीक है। तो आर टी जी एस का अपर लिमिट जो होता है वो आपको मिनिमम लिमिट बता देता हूँ। आर टी जी एस का मिनिमम लिमिट होता है दो लाख रुपए, ठीक है, जो है ऑप्शन सी। यहाँ पे पूछा गया है अपर लिमिट, तो आर टी जी एस का नो लिमिट, ठीक है, इसको याद रखना है, आर टी जी एस की अपर कोई लिमिट नहीं होती, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं बीसवें सवाल की तरफ। Distribution of insurance products और insurance policies by banks as corporate agents is called as, तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, deposit insurance, general insurance, bank assurance, banking insurance. तो इस टर्म को क्या, इस, इसका आंसर हो गया सी, बैंक अश्योरेंस। सी इसका होता है distribution of insurance products and insurance policies by banks as corporate agents called as bank assurance, ठीक है, इसको याद रखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं इक्कीसवां सवाल, interest on saving account, savings account is calculated on the basis of, इसके चार ऑप्शन है daily product, monthly in minimum balance, average monthly balance और fourth option monthly minimum balance between tenth and last day. तो इसका आंसर मैं आपको बताता हूँ डेली प्रोडक्ट, ठीक है। तो आपके सेविंग्स अकाउंट में डेली प्रोडक्ट जो है मतलब दिन का सबसे कम बैलेंस जो है वो, और फिर महीने का फिर पूरा कैलकुलेट करके फिर उस पर इंटरेस्ट आपका कैलकुलेट होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बाईसवां सवाल है, among the following who is the largest share holder of a nationalised bank. Nationalised banks के शेयर्स भी होते हैं, जैसे आपको सबको पता होगा शेयर मार्केट में, तो उनका सबसे ज़्यादा शेयर्स होते हैं वो किसके पास होते हैं, ये सवाल है। इसके ऑप्शन है government of India, RBI, SBI, NABARD. इसका आंसर मैं बता देता हूँ, इसका आंसर है A, government of India. Government of India के हमेशा याद रखिए, हमेशा उनके फिफ्टी परसेंट शेयर्स होते हैं नेशनलाइज बैंक के इसमें, नेशनल बैंक के शेयर्स में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन है, regional and rural banks fall within supervisory purview of whom, of dash. तो चार ऑप्शन है RBI, SEBI, R I D A I और SBI. तो इसका आपको जवाब शायद पता होगा, इसका जवाब है RBI. Regional and rural banks fall within supervisory purview of RBI. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Twenty fourth question, where was the first share market in India was established? इसके चार ऑप्शन है कोलकाता, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई। इसका आंसर शायद आपको सभी को पता होगा, इसका आंसर है मुंबई सी। ठीक है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जिसको कहा जाता है B S E. This was establish in 1875। ठीक है, ये एशिया का पहला स्टॉक एक्सचेंज है और वर्ल्ड का अब तक का इलेवेंथ लार्जेस्ट स्टॉक एक्सचेंज है। ठीक है, चलते हैं हमारे आखिरी सवाल की तरफ आज के लिए। आखिरी सवाल ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है, money lent for one day is called as. चार ऑप्शन है call money, notice money, term money, none of these. इसका आंसर है कॉल मनी, ऑप्शन ए। ठीक है, काफ़ी सिंपल सा सवाल है, इसको याद रखिए। चलिए दोस्तों, thank you so much for watching our videos. दोस्तों, आपने जैसा सपोर्ट अब तक दिया है हम उससे बहुत खुश हैं और आशा करते हैं आप ऐसा आगे भी हमें सपोर्ट करते रहेंगे। आपको वीडियोस कैसे लग रहे हैं प्लीज़ हमें कमेंट्स में मेंशन कीजिए। और हमारा जो ये बटन है आपको राइट साइड में दिख रहा है सब्सक्राइब का, जो Study Capsule का आइकन है, प्लीज़ उसे क्लिक कीजिए हमारे वीडियोस को सब्सक्राइब करने के लिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। Thank you so much for watching this video friends, hope you have wonderful day ahead, take care.